Hey guys welcome back to my channel this is Prachi तो चलिए आज बात करते हैं zombie apocalypse mutants movie की, जो कि रिलीज़ हुई थी 2009 में। और स्टोरी इतनी ज़्यादा कमाल की होने वाली है कि आपको एंड तक बिल्कुल भी बोर होने नहीं देगी। तो चलिए फटाक से वीडियो को स्टार्ट कर लेते हैं without wasting any time so guys movie की शुरुआत में हमें ये बताया जाता है कि वायरस फैलने की वजह से कुछ ही महीनों में सारी पॉपुलेशन खत्म हो गई है। सो अब लोगों की उम्मीद सिर्फ़ नोवा में बने मिलिट्री बेस के रेडियो से ही बची हुई है, क्योंकि जितने भी लोग बचे हैं, सिर्फ़ उन्हें ही कांटेक्ट करके बचाया जा सकता है। और फिर हम एक लड़की को देखते हैं, जिसे ज़ॉम्बी ने काट लिया होता है और वो किसी तरह से अपनी जान बचाकर भागते हुए रोड तक पहुँचती है। लेकिन वहाँ पर आ रही एक एंबुलेंस से उसका बहुत बुरी तरह से एक्सीडेंट हो जाता है, जिससे कि वो बेचारी लड़की वहीं पे मर जाती है। वो एंबुलेंस मार्कस नाम का एक लड़का चला रहा होता है, जिसके साथ उसकी गर्लफ्रेंड सोनिया भी थी, जो कि एक डॉक्टर होती है, एक आर्मी ऑफिसर भी होती है, जिसका नाम पेरज होता है। और वो लोग एक आदमी को लेकर जा रहे होते हैं, जिसकी हालत बहुत ज़्यादा खराब थी और वो बहुत बुरी तरह से घायल हो रखा था। और जब उसकी हालत बिगड़ रही होती है तो सोनिया उसके ख्वाब देखने के लिए उसके कपड़े को हटाती है, जिससे कि उन्हें ये पता चलता है कि उसे ज़ॉम्बी ने काटा हुआ है, जिसकी वजह से वो इन्फेक्टेड हो चुका है। और जब उसकी हालत बहुत ज़्यादा बिगड़ने लग जाती है तो पेरिस मार्कस को गाड़ी रोकने के लिए कहती है और जैसे ही वो एंबुलेंस रोकता है तो वो उन दोनों की हेल्प से उस आदमी को बाहर निकालती है और फिर वो मार्कस और सोनिया को वापस से एंबुलेंस में बैठने के लिए कहती है, जहाँ उन दोनों को देखते ही देखते उस आदमी को गन से शूट वो कर देती है, जिसके बाद वो उन दोनों को एंबुलेंस साफ़ करने के लिए कहती है। तो मार्कस पास की नदी से पानी लाकर एंबुलेंस को साफ़ करने की कोशिश करता है और फिर वो सब वहाँ से निकल जाते हैं और क्योंकि सोनिया को कहीं ना कहीं नोवा में मिलिट्री बेस के होने का भी डाउट होता है, सो इसलिए वो पेरिस से इस बारे में पूछती है, लेकिन वो उसकी बातों को इग्नोर कर देती है। फिर वो लोग कुछ दूर चलने के बाद एक जगह पर रुकते हैं जहाँ पर उन्हें ये पता चलता है कि एंबुलेंस में फ्यूल खत्म होने वाला है, सो इसलिए उन्हें गैस स्टेशन ढूंढना ही पड़ेगा। और यहाँ पर मार्कस कहता है कि पेरिस में बिल्कुल भी इमोशंस नहीं है और अगर हम दोनों में से किसी में भी थोड़े भी चेंज हुए तो वो हमें तुरंत ही मार देंगे। तो सोनिया उसे समझाती है कि वो मिलिट्री में है और उन्हें ऐसा ही बनाया गया है, हमें यहाँ से निकलने में उसकी ज़रूरत है। और फिर वो लोग एक गैस स्टेशन के पास पहुँचते हैं जहाँ पर मार्कस चेक करता है तो उसे ये पता चलता है कि वहाँ पर फ्यूल ही नहीं है, जिससे कि वो लोग बहुत ज़्यादा परेशान हो जाते हैं, जिसके बाद पेरिस गैस स्टेशन के अंदर जाती है तो मार्कस भी उसके साथ जाने लग जाता है। और यहाँ पर हम ये देख पाते हैं गाइस कि पेरिस वहाँ पर फ्यूल ढूंढ रही होती है तो उसकी नज़र वहाँ पर पड़ी हुई बहुत सारी लाशों पर पड़ती है, जो कि पूरी तरह से सड़ चुकी थी। उसमें बहुत ज़्यादा स्मेल भी आ रही थी, जिनकी स्मेल की वजह से उनका ध्यान भटक जाता है। तभी उस पर एक बंदा अटैक करता है, जो कि ज़ॉम्बी की तरह हरकतें कर रहा होता है। तो पेरिस मार्कस से उसे शूट करने के लिए कहती है, लेकिन वो समझ जाता है कि वो बंदा ज़ॉम्बी नहीं है, सो इसलिए वो वहाँ से उसे पंच मारकर पेरिस से अलग कर देता है। और फिर हमें ये पता चलता है गाइस कि वो पागल आदमी बहुत ही ज़्यादा डरा हुआ है, जिस वजह से उसकी कंडीशन बहुत ज़्यादा खराब हो चुकी है, जिसे देखकर सोनिया उसे अपने साथ चलने के लिए कहती है। लेकिन पेरिस इस चीज़ के लिए साफ़ इनकार कर देती है, जिससे कि मार्कस और पेरिस में लड़ाई होने लग जाती है और वो एक दूसरे पर ही गन तान देते हैं। ये सब कुछ देखकर वो पागल बंदा बहुत ज़्यादा डर जाता है और पेरिस पर अटैक करने की कोशिश करता है तो वो उसे बहुत ही बुरी तरह से शूट करके मार डालती है। जहाँ वो फिर मार्कस को भी मारने की कोशिश करती है, लेकिन इससे पहले ही सोनिया मार्कस की गन उठाकर उसे गोली मार देती है, जिसकी वजह से वो वहीं पर मारी जाती है और इस दौरान मार्कस को भी गोली लग जाती है। तो सोनिया उसे किसी तरह से एंबुलेंस तक लेकर जाती है और उसके घाव से खून रोकने की कोशिश करती है, लेकिन वो नाकामयाब रहती है और इसी दौरान मार्कस को काफ़ी ज़्यादा दर्द हो रहा था कि तभी सोनिया को ज़ॉम्बी की आवाज़ें सुनाई देने लग जाती हैं, जिससे कि वो एंबुलेंस लेकर वहाँ से निकल जाती है और एक घर पे पहुँचती है, जहाँ पर वो मार्कस के साथ रुकने का डिसीज़न करती है और फिर उसकी गोली निकाल कर बैंडेज करती है और फिर नेक्स्ट डे वो देखती है कि मार्कस के बाल झड़ रहे होते हैं, जिससे कि वो काफ़ी ज़्यादा परेशान हो जाती है और एंबुलेंस में जाकर नोवा के बेस से कांटेक्ट करने की कोशिश करती है और उन्हें अपनी सिचुएशन के बारे में बताती है और साथ ही वो उनसे मदद मांगती है और उन्हें वहाँ पर आने के लिए कहती है। लेकिन दूसरी तरफ़ से ठीक से आवाज़ ना आने की वजह से उसका बेस से कोई भी संपर्क नहीं हो पाता है कि तभी वहाँ पर मार्कस पहुँच जाता है, जिसे लेकर सोनिया वापस से बिल्डिंग के अंदर आती है और यहाँ पर मार्कस उसे किसी पर भी भरोसा ना करने के लिए कहता है। और फिर जब सोनिया उसकी बैंडेज को निकालती है तो उसे ये पता चलता है गाइस कि मार्कस को ज़ॉम्बी ने काट लिया है और इसी वजह से वो इन्फेक्टेड हो चुका है। ये जानकर वो काफ़ी ज़्यादा परेशान हो जाती है। सीनिया से शिफ्ट होता है और जब मार्कस सोनिया के साथ में खाना खा रहा होता है तो उसे खून की उल्टियाँ होने लगती हैं, जिससे कि वो बहुत ज़्यादा बुरी तरह से तड़पने लग जाता है और बेहोश हो जाता है। और जब उसकी आँख खुलती है तो सोनिया उसे हिम्मत रखने के लिए कहती है, क्योंकि दोस्तों उसे भरोसा था कि मिलिट्री उन लोगों को वहाँ पे बचाने के लिए ज़रूर आएगी। और फिर मार्कस ये देखता है कि उसके बाल बहुत ही तेज़ी से झड़ रहे होते हैं, जिससे कि वो समझ जाता है कि अब वो बहुत बुरी तरह से इन्फेक्टेड हो चुका है पूरी तरह से तो वो काफ़ी ज़्यादा परेशान हो जाता है और वहाँ पर रखी हुई शॉर्ट गन उठाकर खुद को शूट करने ही वाला होता है। लेकिन सोनिया उसे रोक लेती है और उसे अपने बॉडी पर ज़ॉम्बी के काटने का निशान भी दिखाती है, जहाँ वो उसे ये कहती है कि उसे किसी ज़ॉम्बी ने काटा था और इस चीज़ को अब तक तीन हफ़्ते हो चुके हैं, लेकिन वो अभी भी ठीक है, सो इसलिए उनके पास अभी भी उम्मीद बाकी है। और फिर वो मार्कस के हाथों से वो गन को छीन लेती है और उसे भरोसा दिलाती है कि वो हमेशा उसके साथ में ही रहेगी। सीनिया से शिफ्ट होता है और मार्कस एक एक करके अपने दांतों को उखाड़ रहा होता है, लेकिन इस दौरान उसे बिल्कुल भी पेन का एहसास नहीं हो रहा था। और फिर वो अपनी इस कंडीशन को देखकर काफ़ी ज़्यादा दुखी हो जाता है और रोने लग जाता है। फिर नेक्स्ट सीन में मार्कस मार्फिन नाम की किसी दवा को ढूंढ रहा होता है, जहाँ इस दौरान वो बहुत ज़्यादा परेशान होता है और जब सोनिया वहाँ पहुँचती है तो वो उससे मार्फिन मांगने लग जाता है, लेकिन वो उसे मार्फिन देने से मना कर देती है। तो मार्कस काफ़ी ज़्यादा गुस्सा हो जाता है क्योंकि उसकी कंडीशन बहुत ज़्यादा खराब हो गई थी, जिससे कि सोनिया भी बहुत बुरी तरह से डर रही होती है और फिर जब वो उसे शांत करने के लिए कहती है तो मार्कस उसके पास पहुँच जाता है, जिससे कि सोनिया और भी ज़्यादा डरने लग जाती है, जिसके बाद मार्कस गन उठाता है, जिससे कि सोनिया वहाँ से डर कर भाग जाती है, लेकिन मार्कस वहीं पर बेहोश हो जाता है। तो सोनिया उसके पैरों को काट कर उसके शरीर में जमा हुआ खून निकालती है और साथ ही वो अपने शरीर से निकला हुआ खून उसके अंदर डाल देती है, क्योंकि उसे ऐसा लगता था कि वो इस वायरस से इन्फेक्टेड नहीं होती है तो जिसके भी शरीर में उसका ब्लड होगा, शायद वो भी इस चीज़ से इन्फेक्टेड ना हो। फिर जब सोनिया उसे ब्लड चढ़ा रही होती है तो वो काफ़ी ज़्यादा अजीब हरकतें करने लग जाता है, जिससे कि सोनिया के ऊपर ब्लड गिर जाता है और फिर वो ब्लड को साफ़ करने के लिए वॉशरूम जाती है तो मार्कस भी वहाँ पर पहुँच जाता है, जो कि बहुत ही खतरनाक दिखाई दे रहा होता है दोस्तों, जिससे कि वो बहुत ज़्यादा डर जाती है और बाहर भागने की कोशिश करती है। तो मार्कस भी उसका पीछा करते हुए जाता है, लेकिन इससे पहले कि वो उसे पकड़ पाता, सोनिया एक रूम में जाकर छिप जाती है और उसका दरवाज़ा बंद कर देती है, जहाँ पहले तो मार्कस उसे दरवाजे को तोड़ने की कोशिश करता है, लेकिन जब उसे होश आता है तो वो ऐसा करना बंद कर देता है और सोनिया से दरवाज़ा खोलने की रिक्वेस्ट करने लग जाता है, जिसके बाद सोनिया जैसे ही गेट खोलती है, फिर नेक्स्ट सीन में हम ये देख पाते हैं गाइस कि सोनिया मार्कस को इंजेक्शन लगाकर बेहोश कर देती है और फिर उसे एक रूम में लेकर जाकर वहीं पे बंद कर देती है, जहाँ उसके बाद वो अपना सामान पैक कर रही होती है तो उसे वहाँ पर किसी के होने का एहसास होता है और जब वो गन लेकर चेक कर रही होती है तो उसी समय कोई उस पर अटैक कर देता है, जिससे कि वो वहीं पे बेहोश हो जाती है और फिर जब उसकी आँखें खुलती है तो वहाँ पर जॉइन और फ्रैंक मौजूद होते हैं, जहाँ पर फ्रैंक उसे मारने के लिए सॉरी बोलता है। उन्हें देखकर सोनिया बहुत ज़्यादा खुश हो जाती है, क्योंकि उसे ऐसा लग रहा था कि वो लोग उसे नोवा से उन लोगों की मदद करने के लिए ही वहाँ पर आए हैं। लेकिन वो ये कहते हैं कि वो लोग नोवा से नहीं है और फिर वो उसे एंबुलेंस की चाबी मांगते हैं। लेकिन सोनिया उन्हें ये कहती है कि गाड़ी में तो फ्यूल ही नहीं है, जिसके बाद वो लोग मार्कस के बारे में पूछने लग जाते हैं तो वो उन्हें झूठ बोल देती है कि वहाँ पर वो अकेली ही है। यहाँ पर हमें ये पता चलता है गाइस कि वो लोग सोनिया को रेडियो से सुनकर वहाँ पर आए थे और जब वो नोवा से कांटेक्ट करने की कोशिश कर रही थी तो वहाँ पर उसका कांटेक्ट फ्रैंक की टीम से हो गया था कि तभी वहाँ पर फ्रैंक के भी दो साथी आ जाते हैं जिनका नाम एबेल और वर्जिल होता है और इस समय वर्जिल बहुत ही बुरी तरह से घायल होता है, जिससे कि सोनिया उसके पैरों की बैंडेज करने लग जाती है कि तभी वहाँ पर फ्रैंक भी आ जाता है जो कि उन्हें ये बताता है कि हम कल सुबह यहाँ से निकल जाएँगे और क्योंकि हमारे पास फ्यूल नहीं है, सो इसलिए हम फ्यूल लेने के लिए बाहर जाएँगे और हम जल्दी वापस आ जाएँगे। जब सोनिया मार्कस को चेक करने के लिए जाती है तो उसका पीछा करते हुए वर्जिल वहाँ पे पहुँच जाता है, जो कि उसे मारने की धमकी देने लग जाता है, जिससे कि वो काफ़ी ज़्यादा डर जाती है और वो ये कहती है कि मैं प्रेग्नेंट हूँ। ये सुनकर वो उसे छोड़ देता है वहाँ पे और फिर वर्जिल सोनिया के साथ में फ्यूल लेने के लिए जाता है, जहाँ पर सोनिया फिर से नोवा से कांटेक्ट करने की कोशिश करती है और वो उन्हें अपनी लोकेशन भी बता रही होती है कि उसी समय वर्जिल पर एक ज़ॉम्बी अटैक कर देता है। सोनिया भी वहाँ पहुँच जाती है, लेकिन वो जाकर भी उस ज़ॉम्बी को नहीं मार पा रही होती है, क्योंकि उसे डर लग रहा था कि कहीं वो गोली वर्जिल को ना लग जाए कि तभी वर्जिल वहाँ पर पड़ी हुए एक हुक को उठाता है और उसकी मदद से ज़ॉम्बी के गले को बहुत ही बुरी तरीके से काट कर उसे फाइनली मार देता है। जहाँ पर हम ये देख पाते हैं गाइस कि उस ज़ॉम्बी ने वर्जिल को काट लिया है, जिससे पहले तो सोनिया उसे शूट करने वाली होती है, लेकिन वो कुछ सोच कर वहीं पे रुक जाती है कि तभी बहुत सारे ज़ॉम्बी उनकी तरफ़ बढ़ने लग जाते हैं। वर्जिल वहाँ पर आग लगाकर अपनी तलवार से एक एक करके उन ज़ॉम्बी को मारने लग जाता है और वहीं दूसरी तरफ़ सोनिया भी नोवा से संपर्क करने की कोशिश कर रही होती है कि इसी दौरान वो उसे बताती है कि मैं प्रेग्नेंट हूँ और मुझे ज़ॉम्बी के काटने के बाद भी इन्फेक्शन नहीं हुआ है, जिसके बाद वो वहाँ से निकल जाती है, लेकिन वर्जिल वहीं पर रह जाता है और उसे ज़ॉम्बी बहुत बुरी तरह से मारकर खा लेते हैं। वहीं दूसरी तरफ़ सोनिया भाग रही होती है और एक ज़ॉम्बी उस पर अटैक करने की कोशिश करता है, लेकिन फ्रैंक वहाँ पहुंचकर फाइनली उसे बचा लेता है और जिसके बाद वो सोनिया को मारने ही लगता है क्योंकि वो फ्यूल लेकर नहीं आई होती है। तो इस दौरान हम काफ़ी अजीब चीज़ें को देख पाते हैं कि जब फ्रैंक सोनिया को मार रहा होता है तो ये चीज़ मार्कस को भी महसूस होती है, जिससे कि वो बहुत ज़्यादा गुस्सा हो जाता है और फिर जब फ्रैंक सोनिया को गोली मारने वाला ही होता है तो उसी समय मार्कस बहुत तेज से चिल्लाता है, जिससे कि वो सब के सब बहुत ज़्यादा घबरा जाते हैं और उसकी आवाज़ सुनकर वहाँ पर बहुत सारे ज़ॉम्बी आकर उस पर हमला कर देते हैं। हालाँकि इस दौरान फ्रैंक और जॉइन उस बिल्डिंग का दरवाज़ा बंद करने की कोशिश करते हैं, लेकिन ज़ॉम्बी वहाँ पर घुस जाते हैं और उन तीनों का पीछा करने लग जाते हैं और इसी दौरान एक ज़ॉम्बी सोनिया पर भी अटैक करने वाला होता है, लेकिन वो शॉर्ट गन से उसे शूट करके बहुत बेरहमी से मार डालती है। वहीं दूसरी तरफ़ फ्रैंक ज़ॉम्बी को भटकाने के लिए वहाँ पर स्मोक ग्रेनेड फेंक देता है, जिससे कि चारों तरफ़ धुआँ हो जाता है और फिर मार्कस को हम देखते हैं, जो कि बहुत मुश्किलातों के बाद फाइनली उस दरवाजे को तोड़ देता है और इधर जॉइन के ऊपर एक ज़ॉम्बी अटैक करने की कोशिश करता है तो वो उसे बचने के लिए वहाँ से भाग रही होती है, लेकिन उससे पहले ही वो बाहर निकल पाती फ्रैंक दरवाज़ा बंद कर लेता है, जिससे कि वो ज़ॉम्बी उसे काट लेती है और वो बहुत ही बुरी तरह से मारी जाती है कि तभी वहाँ पर फ्रैंक पर भी एक ज़ॉम्बी अटैक कर देता है, जिससे कि वो भी वहीं पे मारा जाता है। सीन यहाँ से शिफ्ट होता है और हम सोनिया को देखते हैं जो कि एबल को लेकर वहाँ से भाग रही होती है कि तभी एक ज़ॉम्बी एबल पर अटैक कर देता है और उसे भी बहुत बुरी तरह से काट लेता है, जिससे कि सोनिया बहुत ज़्यादा डर जाती है और फिर जब वो ज़ॉम्बी सोनिया पर अटैक करने की कोशिश करता है तो वो वहाँ से भाग जाती है और एक कमरे में जाकर छुप जाती है, जहाँ उसी समय सोनिया को रेडियो की आवाज़ सुनाई देती है जो कि नोवा से होती है, जहाँ पर वो एक कोड बता रहे होते हैं और 12 मिनट में वो वहाँ पर पहुँचने का वादा करते हैं। फिर सोनिया गन लेकर आगे बढ़ती है तो उस पर एक ज़ॉम्बी अटैक कर देता है और उसे काटने ही वाला होता है कि तभी मार्कस वहाँ पे पहुँच जाता है, जो कि अब पूरी तरह से एक ज़ॉम्बी में बदल चुका था। लेकिन वो सोनिया पर अटैक ना करके वो ज़ॉम्बी पर ही अटैक कर देता है, जिससे कि सोनिया तो वहाँ पे बच जाती है और वो एक टनल की मदद से वहाँ से बाहर भी निकल जाती है और इधर मार्कस भी सोनिया का पीछा करते हुए वहीं पर उसी टनल से आगे बढ़ता है और जब सोनिया टनल से बाहर निकल रही होती है तो वो देखती है कि वो चारों तरफ़ से फैन से घिरी हुई है, जिससे कि उसका निकलना काफ़ी ज़्यादा मुश्किल था कि तभी वहाँ पर मार्कस भी आ जाता है, जो कि उस पर झपट पड़ता है, जिससे कि सोनिया बहुत ज़्यादा डर जाती है, लेकिन वो उसे नहीं काटता है और उसके बच्चे की आवाज़ सुनने की कोशिश करता है। लेकिन उसी समय सोनिया उसे धक्का मार देती है, जिससे कि वो वहाँ पर पड़ी हुई कटीली तारों में फंस जाता है और फिर जब सोनिया एक लोहे की पाइप की मदद से उसे ना चाहते हुए भी उसे मारना ही पड़ता है तभी सोनिया को नोवा का हेलीकॉप्टर दिखाई पड़ता है, लेकिन उसके पास वहाँ से निकलने का कोई रास्ता ही नहीं होता है और उसे ज़ॉम्बी चारों तरफ़ से घेर रहे होते हैं, जिससे कि वो बहुत ज़्यादा डर जाती है और रोने लग जाती है कि तभी नोवा के लोग हेलीकॉप्टर से उन सारे ज़ॉम्बी को मार डालते हैं और वहाँ पर लैंड करके सोनिया को अपने साथ में ले जाते हैं, जहाँ पर उसकी पहचान कंफर्म की जाती है और उसे विश्वास दिलाया जाता है कि वो लोग उसके और उसके बच्चे का पूरा ध्यान रखेंगे। सो गाइस यहीं पे इस मूवी का दी एंड हो जाता है। आई होप कि आपको मेरी मूवी और साथ ही मेरा एक्सप्लेनेशन बहुत पसंद आया होगा। तो चलिए फटाक से चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा अगर आप चैनल पे नए हैं और मेरी इतनी मेहनत के लिए एक छोटा सा लाइक तो बनता ही है। तो फिर मुलाकात होगी आपसे एक ऐसे ही इंटरेस्टिंग वीडियो के साथ। तब तक के लिए take care and bye bye.